हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे सूजी स्नैक्स। तो सूजी हम सभी के घर में अवेलेबल होता है हमेशा। तो एकदम इजी वाले इंग्रेडिएंट से हम रेडी करेंगे सूजी आलू स्नैक्स। तो सबसे पहले हम इसके लिए ग्राइंडर के जार में दो मीडियम साइज़ के आलू, कच्चे आलू, एक प्याज, इसी तरह से रफली चॉप करके डाल देंगे। किसी भी साइज़ से फ़र्क नहीं पड़ता है, कोई भी साइज़ का। और पाँच छः लहसुन के दाने, एक इंच अदरक का टुकड़ा। इनको हम क्या करेंगे कि ग्राइंड करके एक पेस्ट बना लेते हैं पहले, आलू, प्याज, लहसुन, अदरक का। और इसमें हम वन फोर्थ कप दही डाल देंगे, सिक्सटी एमएल वाला कप है। और इसको भी साथ में मिक्स कर देंगे और इसको साइड में रख देते हैं। और एक दूसरे बर्तन में हम सूजी लेते हैं, एक कप, ये टू फिफ्टी एम एल वाला कप है। और इसमें हम सवा कप पानी डालेंगे, एक कप और एक चौथाई कप। और इसमें अब हम ऐड करने वाले हैं जो मिक्सचर हमने ग्राइंडर के जार में रेडी किए हैं, आलू प्याज वाले, और साथ ही स्वाद अनुसार नमक, मिर्ची पाउडर, गरम मसाला और हरी धनिया पत्ती थोड़ा सा कट करके डाल देंगे। और इसके बाद हम इनको अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। तो सारी चीज़ों को पहले हम मिक्स कर देते हैं और फिर वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। बहुत ही इजी तरीके से हम बहुत ही अच्छा सा स्नैक्स रेडी करने वाले हैं। तो इसके आगे का क्या प्रोसेस है, तो इनको हम पहले अच्छी तरह से पका लेंगे। तो पकाने के लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे कि तड़का डालेंगे, जिससे कि इसका टेस्ट जो है वो डबल हो जाए। तो जीरा डाला हमने थोड़ा सा, आधा चम्मच, हरी मिर्ची दो कटी हुई, और साथ ही डालेंगे इसमें हम थोड़ा सा करी पत्ता को कट करके, लगभग एक चम्मच, पाँच छः पत्तों को कट करके। और बस जब ये चटकने लगे थोड़ा सा तड़का, तो इसमें हम ऐड कर देंगे अपना जो बैटर हमने बना के रेडी किए हैं। फ्लेम को लो रखेंगे अब, और इनको हम लो फ्लेम पे अच्छी तरह से पकाएँगे सूजी को। तो बस चार पाँच मिनट या जब तक इसका एक आटे जैसा फॉर्म में नहीं आ जाता है, इकट्ठा होने लगता है और डो के फॉर्म में आ जाता है, तब तक हम इसको इसी तरह से चलाते रहेंगे। तो चार पाँच मिनट में हो ही जाता है लो फ्लेम पे। और इसके बाद ये देखिए इकट्ठा होने लगा है गाढ़ा। तो जब इस तरह का टेक्सचर हो जाए तो हम गैस को ऑफ कर देंगे। और एक प्लेट में तेल लगा लिया है, जिससे कि ये बैटर जो है चिपकेगा नहीं। और इसमें सारे जो हमने बैटर को गाढ़ा किया है वो डाल देंगे और एक जैसा फैला के इसको हम प्लेट में प्लेन कर लेंगे।
तो प्लेन कर लेते हैं सबसे पहले इसको आप। यहाँ पे हमारे जो है प्लेन हो गया है। तो सूजी तो हमारा पक गया। अभी देखिए फटाफट से स्नैक्स रेडी करेंगे। तो 20-25 मिनट इसी तरह से प्लेटफॉर्म पे छोड़ दीजिए। उसके बाद थोड़ा सा जब ये हार्ड हो जाता है, हार्ड मतलब कि जस्ट शेप ले लेता है, जिसको हम किसी भी शेप में कट करेंगे तो कट हो जाता है, उतना भर हो जाए तो उसके बाद हम इसको 20-25 मिनट के बाद जो भी शेप का कट करना है आप स्नैक्स कट कर लीजिए और इनको अब हम फ्राई करने वाले।
तो मैंने यहाँ पे बर्फ़ी के शेप का, जो काजू बर्फ़ी होता है, उसी शेप का कट किया है और इसको अब हम फ्राई करेंगे। तो बस कट करके पहले हम इनके पीसेस को अलग अलग रख लेते हैं ताकि फ्राई करने में हमको इजी होगा। और उसके बाद हम फ्राई करेंगे इसको। तो देखिए कितनी अच्छी तरह से कट रहा है। तो बस पंद्रह बीस मिनट छोड़ेंगे तो इसलिए अच्छी तरह से कट जाता है। और इस तरह से हम पहले एक दो पीस निकालेंगे और फिर बाकी के भी इजली निकल जाएँगे। तो चलिए अब इनको हम फ्राई कर लेते हैं। तो पहले फ्राई पैन में तेल को गरम करते हैं। तो यहाँ पे मैंने चौड़ा वाला फ्राई पैन लिया है, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा एक बार में फ्राई हो जाएगा। और पहले एक साइड क्रिस्पी कर लेंगे। तो फ्लेम मैंने हाई ही रखा है, क्योंकि सूजी तो हमारा ऑलरेडी पका ही हुआ है। बस उसको थोड़ा सा दोनों साइड से एक ब्राउनिश लेयर देना है। तो एक साइड पक चुका है हमारा, अब दूसरे साइड भी पका लेते हैं। बहुत ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है, बस एक लेयर आ जाए गोल्डन कलर का, उतना ही भर। तो एक साइड हमारा हो चुका है फ्राई, दूसरे साइड भी हम फ्राई कर लेते हैं। तो सबको आराम से पलटते हुए दोनों साइड फ्राई कर लेंगे। बहुत ज़्यादा फ्राई करने की तो ज़रूरत है नहीं, ऑलरेडी हमारा पका हुआ है। और दूसरे साइड पक जाएगा, उसके बाद हम इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो चलिए पहले इसको निकाल लेते हैं एक बैच को, फिर दूसरा बैच भी जो है सेम फ्राई कर लेंगे। और यहाँ पे देखिए मैंने इसको सर्व किया है पुदीने की चटनी के साथ। आप अपने मनपसंद चटनी या सॉस के साथ सर्व कीजिए। ऊपर से एकदम क्रंची और अंदर से एकदम सॉफ्ट। तो सूजी आलू स्नैक्स हमारा रेडी हो चुका है। कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा आपको ये रेसिपी कैसी लगी। Thanks for watching.